अस्सलाम वालेकुम। मेरे से क्वेश्चन पूछा गया और अभी तक के पूछे जाने वाले क्वेश्चंस में मैं समझता हूँ सबसे ज़्यादा लॉजिकल क्वेश्चन ये पूछा गया है। क्वेश्चन ये है कि अगर हम biopsy ना करवाएं, डायरेक्ट gilti निकलवा दें और निकलवाने के बाद उसका टेस्ट करवा लें, तो ऐसे में ठीक रहेगा क्या? मुझे gilti निकलवाने में कोई इशू नहीं क्योंकि ये बड़ी हो रही है। So yes, it's a very logical question कि हम हमें एक लंप हो गया है ब्रेस्ट में, तो हम वो लंप ही निकलवा देते हैं, जान छुड़ेगी, why go for the biopsy? तो देखें, मैं अपनी ऑलमोस्ट हर वीडियो में हमेशा से कहता आया हूँ that every breastlump is not cancerous. मैंने इस पर आर्टिकल्स भी लिखे हैं बहुत सारे। Only five percent of the breast lumps are cancerous. It means कि अगर मेरे पास एक दिन में सौ लड़कियां आ रही हैं breastlump के साथ, तो उनमें से सिर्फ और सिर्फ फाइव को कैंसर है, नाइन्टी फाइव को कैंसर है ही नहीं। तो जब वो लंप कैंसरस है ही नहीं तो आप उस लंप को क्यों निकलवा रही हैं? अब आप बोलेंगे कि वो नाइन्टी फाइव परसेंट क्या कैंसर है? अनफॉर्चुनेटली और फॉर्चुनेटली हमने हमेशा से ब्रेस्ट कैंसर की अवेयरनेस ही सुनी है, इसलिए हम समझते हैं कि बस ब्रेस्ट में कैंसर है और कुछ नहीं है। जबकि जिस्म के दूसरे हिस्सों की तरह ब्रेस्ट के लंप इन्फेक्शन की वजह से भी हो सकते हैं, ब्रेस्ट का काम दूध बनाना है तो वो मिल्क सिस्ट भी हो सकते हैं, वो वाटर सिस्ट भी हो सकते हैं, दूसरे ऑर्गन्स की तरह ब्रेस्ट में टीबी भी हो सकता है, सही है। वो किसी इरिटेशन की वजह से, जैसे माथे पे नमाज का निशान पड़ जाता है क्योंकि जिस्म वो माथा फर्श से टकरा रहा होता है, या टखनों पे निशान पड़ जाता है क्योंकि वो टखना ज़मीन से टकरा रहा होता है, इस तरीके से किसी क्रॉनिक इरिटेशन की वजह से भी लंप हो सकता है। So there are so many reasons कि वो कैंसरस है ही नहीं, तो आपको पूरा लंप निकलवाने की क्या जरूरत है? क्या पता वो इन्फेक्शस था, आपने लंप निकलवा दिया, बाद में डॉक्टर बोल रहा है सिंपल एंटीबायोटिक का कोर्स कर लो, क्या जरूरत है पूरा लंप निकलवाने की? So there are ninety five percent chances कि आपको कैंसर है ही नहीं, तो आप लंप क्यों निकलवाएंगी? चलें, let's talk about कि आपकी मेडिकल हिस्ट्री इस टाइप की है कि आपकी तीन बहनें, तीनों को कैंसर है, वालदा को भी कैंसर था और आप बहुत ज़्यादा डरी हुई हैं और आप और आपकी एज भी कैंसर ग्रुप में, ब्रेस्ट कैंसर वाले ग्रुप में फॉल कर रही है, तब भी हम रेकमेंड नहीं करते कि पहले पूरा लंप निकलवा दिया जाए। उसकी वजह यह, कुछ केसेस में हम रेकमेंड करते हैं अगर एक औरत एक breastlump के साथ आ रही है, so there are different types of cancers. कुछ कैंसर्स ऐसे होते हैं जिसमें पहले कीमोथेरेपी देके उस लंप को श्रिंक किया जाता है। कुछ कैंसर्स ऐसे होते हैं जो इतने एग्रेसिव होते हैं उसमें कहा जाता है कि पूरा का पूरा ब्रेस्ट ही रिमूव करना है। तो हम जब biopsy करेंगे तो हमें पता चलेगा ना कि आया वो नॉन कैंसरस है या कैंसरस है, और अगर कैंसरस है तो वो कौन सी टाइप का कैंसर है। इसीलिए हमेशा से ये एडवाइस किया जाता है कि पहले उस लंप की biopsy की जाए, biopsy करने के बाद लाइन ऑफ ट्रीटमेंट डिसाइड की जाए। हाँ, कुछ केसेस ऐसे होते हैं जिसमें biopsy में रिजल्ट ठीक नहीं आ रहा होता और रिपोर्ट पे आ जाता है कि इसकी एक्सीशन की जाए, इसकी एक्सीशनल biopsy करवाई जाए। तो yes, there are certain cases, but first line treatment is always the biopsy. So I am again appreciating, बहुत अच्छा क्वेश्चन था, it shows that आप लोग भी सोच रहे हैं और मैं जो अवेयरनेस दे रहा हूँ वीडियोस के थ्रू, it means कि आप लोग भी दिमाग चला रहे हैं और जिसने भी ये क्वेश्चन किया है बहुत ज़्यादा लॉजिकल क्वेश्चन किया है। uh, किसी और को भी क्वेश्चन हो तो वो मेरे से क्वेश्चन कर सकता है। Thank you.